नमस्कार, मैं SanjaySanam यूट्यूब के सभी व्यूवर्स का हृदय से अभिवादन करता हूँ। व्यूवर्स, कोरोना संक्रमण की दर बढ़ रही है और जब दर बढ़ रही है, किसी भी परिवार में किसी को भी अगर कोरोना संक्रमण होता है तो जिसको होता है उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है और बाकी के परिवार के सदस्यों को घर से दूसरी जगह क्वारंटाइन में रखा जाता है। हम ये जानते हैं कि सरकार के भी अपने सीमित संसाधन हैं, सरकार भी बहुत, अ, तरीकों से इस युद्ध को लड़ रही है। तो बहुत सारी जगह से ऐसे उदाहरण मिलते हैं कि जहां उनके परिजनों को क्वारंटाइन में रखा जाता है, वहां पर उचित व्यवस्था नहीं होती, खान-पान से लेकर के बहुत सारी चीज़ों की कमियां होती है। हम इसके लिए सरकार को दोषी नहीं ठहराते, लेकिन एक सुझाव मुझे लगता है बहुत कारगर हो सकता है। अमृता जैन, श्री अपार्टमेंट हावड़ा का एक व्हाट्सएप मैसेज, जिसे पढ़ने के बाद मुझे लगता है कि ये सुझाव सरकार के लिए भी राहत दे सकता है और जो लोग क्वारंटाइन में जा रहे हैं उनके लिए भी लाइफलाइन बन सकता है। यानी देख रेख के अभाव में उनके साथ कोई दुर्घटना न घटे। वो सुझाव क्या है, उस सुझाव को जरा समझने की कोशिश कीजिएगा। सभी सामाजिक संगठन कोरोना संक्रमण में सेवा कार्य कर रहे हैं। एक सेवा कार्य अगर उनका ये भी हो जाए कि हर समाज के हर शहर में अपने अपने भवन हैं, अपनी अपनी धर्मशालाएं हैं और वो समाज अपने अपने समाज की कम से कम ये जिम्मेदारी ले ले कि हमारे समाज का कोई भी व्यक्ति अगर क्वारंटाइन में जाने की होती है उसकी स्थिति, तो उसे सरकार वहां पर न ले जाकर के हम अपने संसाधन देते हैं, हम अपनी धर्मशालाएं देते हैं, हम अपने भवन देते हैं, वहां पर हम उचित व्यवस्था करते हैं, सरकारी निर्देश के अनुसार वहां पर काम होगा, उनके खान पान रहन सहन की तमाम सुविधाएं समाज देगा, लेकिन डॉक्टरी व्यवस्था वो सरकार यानी प्रशासन की तरफ से होगी। बाकी जो भी सरकारी कायदे कानून हैं उनका पूरा पूरा पालन किया जाएगा। सरकारी गाइडलाइन के आधार पर ही वो सामाजिक सेवा के जो लोग हैं, जो कैडर हैं, वो अपना धर्म निभाएंगे। इससे बहुत बड़ी राहत मिलेगी, सरकार को भी राहत मिलेगी। सरकार को भी जगह-जगह जाकर के जो ये काम करना पड़ रहा है वो काम नहीं करना पड़ेगा। सिर्फ सरकार को डॉक्टरी व्यवस्था देनी है या कुछ ऐसे लोग देने हैं जो संक्रमण से रोकने का उपाय वहां बताएं, समझाएं या वो मार्गदर्शन करें, वहां पर वो तैनात रहें।
बाकी का काम समाज करेगा, यानी खान पान की जो व्यवस्था है, दवा की जो व्यवस्था है, वो समाज करेगा। सिर्फ डॉक्टर्स आकर के निगरानी करेंगे, डॉक्टर्स आकर के प्रिस्क्रिप्शन देंगे और डॉक्टर्स के दिशा निर्देश के आधार पर वहाँ के समाज के लोग अपनी अपनी भूमिका निभाएंगे। मैं चाहता हूँ इस वीडियो को सभी समाज के लोग गंभीरता से विचार करें और संभव हो तो सरकारी नुमाइंदों से मिलें और उन्हें यह बताएं कि आपके लिए हम अपनी सेवा दे रहे हैं, आपका, आपकी जो जिम्मेदारी है, जो आपका एक तनाव है क्वारंटाइन तक ले जाने का, उसको हम कम कर रहे हैं और आपके दिशा निर्देश के अनुसार ही हम चलेंगे। इससे बहुत बड़ी राहत मिलेगी। देखिए, जो लोग क्वारंटाइन में जा रहे हैं उन्हें एक सेल्फ कॉन्फिडेंस मिलेगा, क्योंकि जो भी खबरें आ रही है जगह-जगह से कि व्यवस्था उचित नहीं है और कुछ ऐसी घटनाएं भी हो गई है जिससे मन में तकलीफ होती है। मैं फिर कहता हूं, मैं सरकार को दोष नहीं देता, क्योंकि सरकार के भी साधन सीमित हैं। सरकार कहां-कहां पर काम करे, किधर-किधर देखे। इसलिए सामाजिक संगठन के लोग जब बहुत सारी सेवाएं दे रहे हैं तो ये सेवा बहुत बड़ी भूमिका निभा सकती है। मुझे विश्वास है कि लोग, सामाजिक संगठन के लोग, सभी समाज के लोग इसे गंभीरता से विचार करेंगे और अपने-अपने स्रोत से सरकार तक इस बात को पहुंचाएंगे और ये जिम्मेदारी अपने हाथ में लेंगे, ताकि आने वाले दिनों में ये जो संकट है उस संकट से लड़ने में सरकार को भी सहूलियत होगी और जो लोग क्वारंटाइन में जाएंगे उन्हें एक विशेष राहत, उनके मन को सुकून मिलेगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मैं अमृता जी जैन का हार्दिक आभार ज्ञापित करता हूं और जिस बंधु ने ये, अ, वीडियो, व्हाट्सएप मैसेज मुझे भेजा है उसका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं। मैसेज बहुत प्रेरक है और मुझे लगता है इस मैसेज पर काम होना चाहिए। अगर हमें कहीं भी कोई अच्छी बात मिले तो उस बात को आगे तक पहुंचाना चाहिए और उस बात पर अनुसरण करना चाहिए। हो सकता है हम सरकार के लिए भी बहुत सहयोग कर सकें। बहुत बहुत आभार, नमस्कार। चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल बटन को भी दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप तक आते रहें। नमस्कार।